तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज रात आठ बजे राष्ट्रपति Ramnath Kovind से मिलकर सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। वहीं अब से कुछ देर बाद संसदीय दल की बैठक में PM modi को नेता चुना जाएगा, जिसके बाद वो राष्ट्रपति के सामने सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। PM modi 30 मई को प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। और इस लगातार बड़ी कवरेज पर हम नजर बनाए हुए हैं। हमारे साथ दो संवाददाता इस वक्त जुड़ रहे हैं। अमित पांडे जुड़ रहे हैं बीजेपी दफ्तर से लाइव, और साथ ही नीरज कुमार दिल्ली से तमाम जो घटनाक्रम हो रहे हैं इस पर नजर बनाए हुए हैं। अमित, सबसे पहले जो कार्यक्रम हम बता रहे हैं, एक बार बताइए कैसे कैसे कब कब समय के आधार पर यह तय हुआ है दौरा पूरा।
देखिए, अभी जहाँ तक आज के कार्यक्रम का सवाल है, करीब सवा पाँच के आसपास पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल में जो जितने भी चुने गए बीजेपी के सांसद हैं उनके साथ बैठक करेंगे PM modi और उसके बाद औपचारिक तौर पर उनको एनडीए का नेता चुना जाएगा, जिसमें एनडीए के सहयोगी दल के भी सांसद रहेंगे। उसके बाद पीएम जाएंगे करीब आठ बजे के आसपास राष्ट्रपति भवन जाएंगे सरकार बनाने का दावा पेश करने। ये जो कानूनी औपचारिकताएं हैं, महज औपचारिकता भर है, उनको पूरा किया जाएगा। और उसके बाद कल परसों इनका ये पूरा का पूरा दौरे का जो कार्यक्रम है, कल गुजरात जाएंगे और उसके बाद परसों बनारस जाएंगे अपने वोटर्स का शुक्रिया अदा करना। तो ये एक विस्तृत कार्यक्रम है और हर कार्यक्रम में चाहे चाहे परसों की जीत का भाषण हो या फिर अपने मंत्रिमंडल को संबोधित करना हो या फिर आज, आज हर हर भाषण में लोग यही उम्मीद कर रहे हैं कि पीएम संबोधित यही करेंगे, कहेंगे यही कि जनता ने हमें इतना बड़ा मैंडेट दिया है, हमें उस पर खरा उतरना है और हमें जो भी जिम्मेदारी जिस तरीके से हम काम करते आए हैं उस तरीके से हमें आने वाले दिनों में अपने कार्यकाल में काम करना है। जी।
तो इस वक्त सियासत का सबसे बड़ा हब वैसे भी दिल्ली को ही कहा जाता है, लेकिन 2019 के जो नतीजे सामने आए हैं, इस वक्त सबसे ज्यादा जो सियासी पारा उफान पर है। एक तो वैसे ही प्रचंड गर्मी हो रही है और प्रचंड जीत के बाद जो सिलसिला है औपचारिकताएं निभाने का, वो किया जा रहा है। हमारे साथ नीरज भी बने हुए हैं। नीरज, आप क्या-क्या जानकारियां और देंगे? अमित तो हमें बता रहे हैं कार्यक्रम के बारे में।
देखिए, सरकार बनाने की जो संवैधानिक प्रक्रिया है, राष्ट्रपति के साथ मुलाकात के बाद ही उसकी शुरुआत हो जाएगी। और यूं कहें कि अब से थोड़ी देर पहले चुनाव आयोग के तीनों कमिश्नर, मुख्य चुनाव आयुक्त और दोनों चुनाव आयुक्तों ने राष्ट्रपति से मुलाकात की और तमाम सांसदों की जो सूची है, 542 सांसदों की सूची, वो सौंप दी है, उसका नोटिफिकेशन सौंप दिया गया है राष्ट्रपति को। तो एक तरह से सरकार बनाने की संवैधानिक प्रक्रिया जो होती है उसकी शुरुआत हो गई है। और शाम को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रपति Ramnath Kovind से मिलेंगे तब दावा तो सरकार बनाने का पेश करेंगे ही, उनके साथ एनडीए के तमाम घटक दलों के नेता भी मौजूद होंगे। और उसके बाद यह भी कार्यक्रम है कि मीडिया स्टैंड में जो कि फोरकोर्ट में बना हुआ है उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित कर सकते हैं मीडिया को। और आपको याद होगा प्रीति की पिछली बार 26 मई की तारीख, यानी जो कल है, कल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मां से मिलेंगे गुजरात में, तो पिछली बार यानी 2014 की अगर बात करें तो 26 मई की तारीख को ही उन्होंने शपथ ग्रहण लिया था, शपथ लिया था प्रधानमंत्री के पद का।
हम्म।
और पिछले बार का शपथ ग्रहण समारोह आपको याद होगा कि राष्ट्रपति भवन के फोरकोर्ट के प्रांगण में हुआ था, जिसमें 5000 से अधिक लोगों ने हिस्सा लिया था।
हम्म।
और वर्षों बाद, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी के बाद पहला पहली बार ऐसा मौका आया था जब 2014 में बहुमत किसी एक पार्टी को मिला था या एक गठबंधन को मिला था, तो खास मौका था पिछली बार। और एक बार फिर 2019 के लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 मई को शपथ लेंगे, जिसकी संभावना अधिक है, अभी आधिकारिक पुष्टि होनी बाकी है, तो वो दिन ऐतिहासिक होगा।
हम्म। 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 नीरज, ऐसा लग रहा है कि समय का कांटा वापस पांच साल पहले पहुंच गया है। जिस 26 मई का जिक्र आप कर रहे हैं वही 26 मई कल आने वाली है, लेकिन इस बार 30 मई को प्रधानमंत्री बनने की दोबारा से शपथ लेंगे pm narendra modi. इस बीच प्रचंड जीत के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल गुजरात जा रहे हैं, जैसा नीरज लगातार हमें बता भी रहे हैं और लगातार इस पर हम आपको जानकारियां पहुंचा रहे हैं। वहां pm modi अपनी मां से आशीर्वाद लेंगे। कोई भी बड़ा मौका हो pm modi अपनी मां के पास जरूर जाते हैं। चुनाव के दौरान जब वो गांधीनगर में वोट करने गए थे तब भी पहले उन्होंने अपनी मां का आशीर्वाद लिया। pm modi का वो ट्वीट आपके लिए हम दिखा रहे हैं, वो ट्वीट जो बताता है कि किस तरह से हमारे देश की परंपरा को निभाते हैं प्रधानमंत्री। मां का आशीर्वाद लेने कल शाम गुजरात जाऊंगा, परसों सुबह काशी में इस महान धरती के लोगों का मुझ पर भरोसा दिखाने के लिए आभार जताऊंगा। नीरज, प्रधानमंत्री का ये ट्वीट हमारी संस्कृति को झलकाता है कि कैसे हमारे देश में माओ का सम्मान किया जाता है, वो माँ जो जननी कही जाती है, और उसके बाद वो वोटर जिन्होंने सत्ता तक उन्हें पहुंचाया है उनका भी आभार जताते दिख रहे हैं अपने ट्वीट में प्रधानमंत्री।
देखिए, बिल्कुल माँ से किसी भी बेटे का प्रेम, और बेटा अगर इस मुकाम पे पहुंच गया हो जब भारत जैसे लोकतंत्र को लीड कर रहा हो प्रधानमंत्री के तौर पे और अपनी माँ का माँ को प्यार जताता हो, हर बेटा अपनी माँ को प्यार जताता है और माँ भी बेटे को उसी तरह का दुलार देती हैं। लेकिन ऐसे वक्त में जब उनका बेटा दूसरी बार प्रधानमंत्री के पद पे शपथ लेंगे और उससे पहले मुलाकात करने जा रहे हैं, तो एक बहुत भावुक क्षण भी होता है और गर्व का पल भी होता है पूरे परिवार के लिए भी, खासकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनकी माँ और बाकी परिवार के सदस्यों के लिए। और अगर वाराणसी की बात करें तो पिछले पाँच साल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी से जो रिश्ता जोड़ा है, खासकर गंगा से अपना रिश्ता जोड़ा है, विकास की विकास जो वहाँ किया है, वाराणसी के लोग जो नाम लेते हैं, तो कहीं ना कहीं पाँच साल के वक्त में अगर आपने एक बड़े कॉन्स्टिट्यूएंसी से अपना नाता जोड़ा है तो वहाँ अगर आप धन्यवाद करने पहुँचते हैं और उस वादे के बाद, उस दावे के बाद, आपको याद होगा कि मतदान से पहले जब वो रोड शो करने पहुंचे थे तब उन्होंने वाराणसी की जनता को कहा था कि अब जीत के बाद वो आएंगे, तो शपथ ग्रहण समारोह से पहले वो वाराणसी पहुंचेंगे और मतदाताओं को धन्यवाद देंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो एक खास मौका होगा वाराणसी की जनता के लिए भी, वहाँ तैयारियां भी पूरी की गई हैं, लेकिन भारतीय लोकतंत्र के लिए भी एक खास मौका जब सत्ता पक्ष बहुत मजबूती से इस बार जब नतीजे आए तो आया तेईस मई को, लेकिन विपक्ष बहुत कमजोर। लेकिन लोकतंत्र की खूबसूरती है कि जो जनता ने जनादेश दिया है उसे स्वीकार करना होगा और उस जनादेश को ही धन्यवाद देंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में भी, और जब शपथ ग्रहण लेंगे तब भी।